नमस्कार दोस्तों, chanakya neeti का एक और ज्ञानवर्धक वीडियो आपकी सेवा में प्रस्तुत कर रहा हूं। अपने ज्ञान के भंडार को और बड़ा करने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि आचार्य चाणक्य जी कहते हैं, आधा अधूरा ज्ञान सदैव घातक होता है। दोस्तों, चाणक्य जी ने हमें कई ऐसे काम बताए हैं जिनका पालन यदि किसी परिवार में किया जाए तो परिवार की पीढ़ियों तक खुशहाली बनी रहती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं वीडियो के माध्यम से वो कौन से ऐसे काम हैं जिनसे परिवार में करने से खुशहाली बने रहेगी और धन धान्य यानी रुपये पैसे की कभी भी कमी नहीं पड़ेगी। दोस्तों, कुल देवता पूजन और श्राद्ध। चाणक्य जी के अनुसार जिस कुल के पितृ और कुल देवता उस कुल के लोगों से संतुष्ट रहते हैं, उनकी सात पीढ़ियां खुशहाल रहती हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में कुल देवी का अर्थ है कुल की देवी। मान्यता के अनुसार हर कुल की एक आराध्य देवी होती है, जिनकी आराधना पूरे परिवार द्वारा कुछ विशेष तिथियों पर की जाती है। वही पितृ तर्पण और श्राद्ध से संतुष्ट होते हैं। पुण्य तिथि के अनुसार पितृ का श्राद्ध व तर्पण करने से पूरे परिवार को उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, झूठा व गंदगी से रखें घर को दूर। चाणक्य जी के अनुसार जिस घर में किचन में खाना बिना चखे भगवान को अर्पित किया जाता है, उस घर में कभी अन्न और धन की कमी नहीं होती है। इसलिए यदि आप चाहते हैं कि घर पर हमेशा लक्ष्मी मेहरबान रहे तो इस बात का ध्यान रखें कि किचन में झूठन ना रखें व खाना भगवान को अर्पित करने के बाद ही झूठा करें। साथ ही घर में किसी तरह की गंदगी, जाले आदि ना रखें, इसका पूरा खास ख्याल रखें। दोस्तों, इन पांच को खाना खिलाएं। चाणक्य जी के अनुसार खाना बनाते समय पहली रोटी गाय के लिए निकालें, मछली को आटा खिलाएं, कुत्ते को रोटी दें, पंछियों को दाना डालें और चींटियों को चीनी व आटा खिलाएं। जब भी मौका मिले इन पांच में से एक को जरूर भोजन करवाना चाहिए। इससे हमारे घर और परिवार में खुशहाली बने रहेगी और कभी भी रुपयों पैसों की दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों, अन्नदान। चाणक्य जी के अनुसार दान धर्म पालन के लिए अहम माना गया है। खास तौर पर भूखों को अनाज का दान धार्मिक नजरिए से बहुत पुण्यदायी होता है। संकेत है कि सक्षम होने पर ब्राह्मण गरीबों को भोजन या अन्नदान से मिले पुण्य अदृश्य दोषों को नाश कर परिवार को संकट से बचाते हैं। दान करने से सिर्फ एक पीढ़ी का नहीं, सात पीढ़ियों का कल्याण होता है।
दोस्तों, वेदों और ग्रंथों का अध्ययन। चाणक्य जी के अनुसार सभी को धर्म ग्रंथों में छुपे ज्ञान और विद्या से प्रकृति और इंसान के रिश्ते को समझना चाहिए। व्यवहारिक रूप से परिवार के सभी सदस्य धर्म कर्म के साथ ही उच्च व्यवहारिक शिक्षा को प्राप्त करें। दोस्तों, तप। चाणक्य जी के अनुसार आत्मा और परमात्मा के मिलन के लिए तप मन, शरीर और विचारों से कठिन साधना करें। तप का अच्छे परिवार के लिए व्यवहारिक तौर पर मतलब यही है कि परिवार के सदस्य सुख और शांति के लिए कड़ी मेहनत, परिश्रम और पुरुषार्थ करें। दोस्तों, पवित्र विवाह। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार विवाह संस्कार को शास्त्रों में सबसे महत्वपूर्ण संस्कार माना गया है। या सोलह संस्कारों में से पुरुषार्थ प्राप्ति का सबसे अहम संस्कार है। व्यवहारिक अर्थ में गुण विचारों व संस्कारों में बराबरी वाले सामान्य व प्रतिष्ठित परिवार में परंपराओं के अनुरूप विवाह संबंध दो कुटुंब को सुख देता है। उचित विवाह होने पर स्वस्थ और संस्कारी संतान होती है, जो आगे चलकर कुल का नाम रोशन करती है। दोस्तों, इंद्रिय संयम। चाणक्य जी के अनुसार काम इंद्रियों और ज्ञान इंद्रियों पर संयम रखना, जिसका मतलब है कि परिवार के सदस्य शौक मौज में इतना ना डूब जाएँ कि कर्तव्यों और जिम्मेदारियों को भूलने से परिवार दुख और कष्टों से घिर जाए। दोस्तों, सदाचार। चाणक्य जी के अनुसार अच्छा विचार और व्यवहार संदेश है कि परिवार के सदस्य संस्कार और जीवन मूल्यों से जुड़े रहें, अपने बड़ों का सम्मान करें और रोज सुबह उनका आशीर्वाद लेकर दिन की शुरुआत करें, ताकि सभी का स्वभाव, चरित्र और व्यक्तित्व श्रेष्ठ बने रहे। स्त्रियों का सम्मान करें और पर स्त्री पर बुरा निगाह ना रखें। ऐसा करने से घर में हमेशा माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस। जय हिंद।